सलमान को 2024 में कौन से सबक लेने होंगे, कौन से काम सलमान खान 2024 में नहीं करेंगे, इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। सलमान के सामने 2024 का पहला सबक है खराब स्क्रिप्ट और खराब डायरेक्टर के साथ काम नहीं करने का। सलमान खान जो मूवी साइन करेंगे या जिसे लेकर बातचीत करेंगे उसे लेकर सलमान पूरी तरह श्योर होंगे और फिर उसके बाद ऐसे डायरेक्टर को अपने साथ जोड़ेंगे जो कम से कम बेहतर मूवी की समझ रखता है। इसी पॉइंट को ध्यान में रखते हुए सलमान ने टाइगर वर्सेस पठान फिल्म की स्क्रिप्ट को चेंज करने का सुझाव दिया है और इस पर काम भी शुरू हो गया है। सलमान खान 2024 में सबकी सुनेंगे लेकिन अपने मन की करेंगे। ये वो सबक है जिसकी गांठ उन्होंने बांध ली है। 2024 के लिए सलमान की इस रणनीति को देखा जाए तो मूवी पर खूब प्रचार किया जाएगा। वो किसी भी तरह से मेकर्स की रणनीति पर डिपेंड नहीं रहेंगे। अपने लेवल पर इतना हाइप क्रिएट करेंगे जिससे थिएटर में पठान, जवान और एनिमल जैसा माहौल बनाया जाए। सलमान से यही मिस्टेक Tiger 3 के दौरान हुई थी। किसी का भाई किसी की जान में भी मेकर्स की प्लानिंग पर ही सलमान आगे बढ़े। नतीजा ये हुआ कि सलमान के मन मुताबिक इन मूवी का कलेक्शन नहीं रहा। सलमान खान का तीसरा सबक ऐसा है जिसका जिक्र उनके दिमाग में हर बार आता रहेगा। ये स्टेप है दिवाली पर कोई भी फिल्म रिलीज नहीं करने का। Salman khan ki movie 2024 में दिवाली पर नहीं आने वाली, लेकिन उनका रिजॉल्यूशन है कि फ्यूचर में ऐसा करेंगे भी नहीं। Tiger 3 का दिवाली पर जिस तरह का हाल हुआ वो किसी से छिपा नहीं। दिवाली पर सलमान की कुछ और मूवी सामने आई थी, मगर प्रेम रतन धन पायो को छोड़कर कोई भी चल नहीं पाई थी। ऐसे में सलमान इस सबक की घुट्टी पी चुके हैं और कभी रिपीट नहीं होने देंगे। सलमान खान एक जोन की मूवी कभी नहीं करेंगे। ये उनका सबक भी है और डिसीजन भी है। जिस तरह उनकी कुछ मूवीज एक ही टाइप की होती गई, उससे इतना तो क्लियर है कि सलमान मूड चेंज करने के मकसद से कॉमेडी या फैमिली कैरेक्टर पर फोकस कर सकते हैं और इसके लिए 2024 में सलमान खान बाकायदा स्टडी भी करेंगे। सलमान खान ऐसी एक्ट्रेस को अपनी फिल्म में नहीं लेना चाहते जिसका ट्रैक रिकॉर्ड खराब हो चुका है। सलमान खान के साथ जो बिहेव शाहरुख की तरफ से देखने को मिला, उसे देखते हुए सलमान 2024 में एक सबक लेकर आगे बढ़ सकते हैं। ये स्टेप है किसी एक्टर की मूवी में कैमियो नहीं करने का। दरअसल पठान में सलमान ने कैमियो किया तो मूवी जबरदस्त हिट हो गई, लेकिन Tiger 3 में जिस तरह शाहरुख ने बहुत एवरेज काम किया उससे उनका ये डाउट क्लियर हो गया है। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि सलमान खान किन चीजों को रिपीट नहीं करना चाहेंगे? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।